के कुछ इडियम्स बताऊंगी, एग्जाम्पल के साथ बताऊंगी, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो, चलिए बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला इडियम है हमारा इन द ब्लैक, जिसे हम प्रोनाउंस करते हैं इन द ब्लैक। ठीक है, प्रोनाउंसिएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रोनाउंसिएशन हम बोलेंगे इन द ब्लैक। इसका मतलब होता है someone financially sound have a positive balance on their account. Hindi में इसका अर्थ होता है किसी संस्था या व्यक्ति का आर्थिक रूप से बेहतर होना। ठीक है, एग्जाम्पल में हम इसे यूज कर सकते हैं, don't worry our company is in the black, यानी कि आप चिंता मत करिए, फिक्र मत करिए, हमारी जो कंपनी है इन द ब्लैक है, यानी कि आर्थिक रूप से बेहतर है। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा होल्ड ऑल the aces. इसे हम प्रोनाउंस करते हैं होल्ड ऑल the aces. इसका मतलब होता है someone is in a very strong position because he or she has more advantages than anyone else. Hindi में इसका अर्थ होता है किसी का बेहद मजबूती स्थिति में होना क्योंकि उसके पास दूसरे के मुकाबले ज़्यादा सहूलियत है। ठीक है, एग्जाम्पल में हम इसे यूज कर सकते हैं, Virat Kohli is not just a great batsman, he is a good fielder too, he just hold all the aces. ठीक है, नेक्स्ट है हमारा बैक टू सॉल्ट माइंस, जिसे हम प्रोनाउंस करते हैं back to the salt mines, back to the salt mines. ठीक है, अंग्रेजी में इसका अर्थ होता है a humorous way of talking about returning to work, usually with some reluctant. ठीक है, हिंदी में इसका अर्थ होता है अरुचि के साथ काम पर वापसी को लेकर व्यंग्यात्मक अंदाज में बोलना। जैसे कि हम बोल सकते हैं एग्जाम्पल में, we get two days off at Diwali and then back to the salt mines. जैसे कि हम बोल सकते हैं किसी कंपनी में आप काम करते हो, नौकरी करते हो, तो आप बोल सकते हो वंग करके व्यंग्यात्मक ढंग से आप बोल सकते हो कि हमारे कंपनी में तो केवल दो दिन की ही छुट्टी रहती है। We get to back to the salt mines. अगला है हमारा ब्लैंक चेक। ब्लैंक चेक को हम अंग्रेजी में बोलेंगे ब्लैंक चेक। अंग्रेजी में इसका अर्थ होता है authorising someone to do what they think is best in a difficult situation. Hindi में इसका अर्थ होता है कठिन स्थिति में किसी को वह अधिकार देना जो वह करना सबसे ज़्यादा सही समझता है, उचित समझता है। कि एग्जाम्पल में हम बोल सकते हैं Maya was given a blank cheque and told to negotiate the best deal possible. Next है हमारा ब्रेक योर बैक। इसको हम अंग्रेजी में बोलेंगे ब्रेक योर बैक। इसका मतलब होता है putting a lot of effect effort in achieving something, यानी कि किसी को अचीव करने के लिए, किसी चीज़ को पाने के लिए आप कड़ी मेहनत कर रहे हो, इसे हम बोलेंगे ब्रेक योर बैक। सो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज के इस वीडियो में आप लोगों ने काफ़ी अच्छे से इंग्लिश के इडियम सीखा होगा, और अगर आपको आज की ये वीडियो मददगार लगी हो, हेल्पफुल लगी हो।